दिल्ली में मानवों द्वारा निर्मित बादलों के जरिए असली बारिश कराने की तैयारी चल रही है। सफलता कितनी मिलेगी ये तो समय बताएगा, लेकिन दिल्ली एनसीआर के चारों तरफ भयानक प्रदूषण फैला है, वो भी जानलेवा स्तर का, इसलिए कृत्रिम बारिश की जरूरत बहुत ज्यादा महसूस हो रही है। दिल्ली सरकार इसे लेकर प्रयास भी कर रही है। भारत में नकली बादलों से असली बारिश कराना कोई नई बात नहीं है। आर्टिफिशियल तरीके से बारिश कराने का प्रयोग उन्नीस सौ इक्यावन से अब तक तीस बार किया जा चुका है। इस बात की पुष्टि Indian Institute of Tropical Meteorology के वैज्ञानिक भी करते हैं। उन्नीस सौ इक्यावन में पश्चिमी घाट दो शून्य शून्य तीन दो शून्य शून्य चार दो शून्य एक नौ karnataka में, दो हज़ार चार maharashrtra, दो हज़ार आठ आंध्र और तीन बार तमिलनाडु में कराई जा चुकी है कृत्रिम बारिश। इन राज्यों में सूखे से निपटने के लिए कृत्रिम बारिश कराई गई थी। यानी दिल्ली में आर्टिफिशियल बारिश का एक्सपेरिमेंट पहली बार नहीं होगा। भारत में सबसे पहले कृत्रिम बारिश की कोशिश उन्नीस सौ इक्यावन में टाटा फर्म द्वारा पश्चिमी घाट पर जमीन आधारित सिल्वर आयोडाइड जनरेटर का इस्तेमाल करके किया गया था। कृत्रिम वर्षा कराने के लिए क्लाउड सीडिंग एक प्रकार से मौसम में बदलाव का वैज्ञानिक तरीका है। इसके तहत आर्टिफिशियल तरीके से बारिश करवाई जाती है। इसके लिए विमानों को बादलों के बीच से गुजारा जाता है और उनसे सिल्वर आयोडाइड, ड्राई आइस और क्लोराइड छोड़े जाते हैं। इससे बादलों में पानी की बूंदें जम जाती हैं। यही पानी की बूंदें फिर बारिश बनकर जमीन पर गिरती हैं। हालांकि यह तभी संभव होता है जब वायुमंडल में पहले से पर्याप्त मात्रा में बादल मौजूद हों और हवा में नमी हो, यानी कम से कम चालीस फीसदी पानी के साथ इतनी ही मात्रा में बादल।